नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो तुला राशि वालों, एक अप्रैल से लेकर के 10 अप्रैल का समय, यानी आने वाले अप्रैल माह के शुरुआती 10 दिन आपके जीवन में बहुत बड़ा धमाका करने वाले हैं। इन शुरुआती 10 दिनों में आपको ज़िंदगी की परिभाषा समझ में आएगी, कौन अपना है कौन पराया है, इसका भेद आपको पता चलेगा और ग्रह गोचर जो परिणाम दिखाएगा उसे जानकर आपकी आंखें भी खुली की खुली रह जाएगी। तो वीडियो हमारी बिल्कुल अंत तक देखिएगा, क्योंकि अंतरिक्ष में मौजूद ग्रह सितारों की चाल के आधार पर ही आज की इस वीडियो का निर्माण हुआ है। सावधानियां बताई है, अंत में दो उपाय बड़े ही शानदार दिए हैं। अगर आपने सच्ची श्रद्धापूर्वक किए तो बेड़ा पार होना तय है। लेकिन सबसे पहले जितने भी यहाँ पर माता रानी के सच्चे भक्त हैं वो इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी सच्चे मन से लिखे, आपके सारे बिगड़े काम बन जाएंगे। देखिए, आने वाले अगले दस दिनों में संभावना पूरी पूरी है कि दूसरों के बहकावे में आकर के आप अपना नुकसान करवा लें। और कई विरोधी होते हैं जो कहीं ना कहीं से हमें रोकने की कोशिश करते हैं, फिर वो हमें गलत सलाह दे देते हैं, हमें किसी के खिलाफ भड़का देते हैं या हमारे मन में नकारात्मकता भर देते हैं। तो ऐसे लोगों से दूर रहिए। भगवान का आशीर्वाद आपके साथ है। अपने निर्णयों पर भरोसा करिए कि मैंने जो सोचा है वो गलत नहीं हो सकता। इन दस दिनों में आलस्य आपके ऊपर हावी होने की संभावनाएं हैं, जिस वजह से व्यापार मंदा हो जाएगा, व्यापार धीमी गति से चलेगा। वहाँ पर आपको थोड़ा सावधान रहना होगा। अगर आप पार्टनरशिप में व्यापार करते हैं तो हिसाब किताब इन दस दिनों में बहुत सोच समझ कर करना है, क्योंकि जल्दीबाजी में या फिर भावनाओं में बह करके गलती हो सकती है। हमारा कार्य है आपको सचेत करना। बेहतर यही होगा कोई भी कदम उठाने से पहले अपने इष्ट मित्रों से या शुभचिंतकों से सलाह आप जरूर लें। इसी के साथ बहुत सोच समझकर और संभल कर हमें आगे बढ़ना है, क्योंकि आत्मविश्वास कभी बहुत अच्छा रहेगा लेकिन कभी एकदम से कम हो जाएगा। हमें ये समझना होगा कि परिवर्तन प्रकृति का नियम है और उतार चढ़ाव ज़िंदगी में चलते रहते हैं। अगर आप सोचें मेरी ज़िंदगी में हमेशा सुख के दिन ही रहेंगे तो ये आपकी गलतफहमी है, क्योंकि सुख के बाद दुख आना तय है, उसी प्रकार से दुख के बाद सुख भी आना तय है। कामकाजी महिलाएं जो भी है वो घर और ऑफिस के बीच संतुलन बनाने में थोड़ी दिक्कतों का सामना करने वाली है। तो वहाँ पर कठिन परिस्थिति में अगर आपका जीवन साथी सपोर्टिव है, आपको मदद करने वाला है, आपको समझने वाला है, तो परिस्थितियाँ अच्छी हो जाएगी। लेकिन अगर आपका जीवन साथी सहयोगी नहीं है तो वहाँ पर रिश्तों में थोड़ी बहुत खटास आ सकती है। अब ये आपके भाग्य है कि आपको कैसा जीवन साथी मिला है। कार्य क्षेत्र में आपके विरोधी जो है वो अडंगे लगाने की कोशिश करेंगे, वो आपके खिलाफ अफवाहें उड़ा सकते हैं, आपके खिलाफ बाधाएं बना सकते हैं, तो यहाँ पर थोड़ा सावधान रहिएगा। अपनी जो कार्य योजना है वो किसी के साथ भी साझा न करें। आप बहुत मासूम हैं और लोगों को अपना बहुत जल्दी समझ लेते हैं, लेकिन लोग हर वक्त आपको मूर्ख बना करके अपना उल्लू सीधा कर जाते हैं। तो यहाँ पर आपकी ज़िंदगी में बहुत बड़ा धमाका होने वाला है कि आपकी लापरवाही का खामियाजा तो आपको भुगतना पड़ेगा, लेकिन अधिकांश समय आप दूसरों की भावनाओं को जोड़ने में या फिर दूसरों के कामों को पूरा करने में लगे रहेंगे, जिस वजह से आपका काम अधूरा रह जाएगा। वहाँ पर थोड़ा सावधान रहिएगा। स्थिति बहुत अच्छी है, भाग्य आपका भरपूर साथ दे रहा है, डरने की कोई बात नहीं है। जिस काम में हाथ डालेंगे वो काम हंड्रेड परसेंट पूरा होगा, लेकिन ज़रूरत है खुद के लिए थोड़ा सोचने की कि पहले मैं मेरा काम कर लेता हूँ, बाद में उसकी मदद करूँगा। लड़कियों के मामले में भी आपको ज़्यादा नहीं बहकना है, वरना आपकी ये भावुकता आपके लिए अप्रैल माह के शुरुआती दस दिनों को बिगाड़ देगी। अगर आप लंबे समय से रोजी रोजगार के लिए प्रयासरत थे तो इन दस दिनों के अंदर बेहतरीन मौके आपके हाथ लगने वाले हैं और उच्च अधिकारियों के साथ भी आपके संबंध बहुत शानदार बनने वाले हैं। ज़िंदगी में अगर हम विनम्र स्वभाव रखते हैं, मेहनती अगर हम बन जाते हैं, बस ये दो चीज़ें आपको जीवन में ऐड करनी है। जिससे भी बोले इतना प्यार से बोले कि सामने वाले का दिल जीत ले। और अगर आपको कोई दस रुपये का काम करने के लिए दे रहा है तो आप उसे सौ रुपये का काम करके दीजिए। मतलब मेहनत और काम में लगन अगर अच्छी होगी तो आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। इसी के साथ अविवाहित लोग जो शादी का लड्डू खाने का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे, अब महादेव की कृपा उनके ऊपर बरसने वाली है और लंबे समय के बाद रिश्ते की संभावनाएं बन रही है। लेकिन आपको कुछ उपाय करने होंगे जो वीडियो के अंत में हम आपको बताएंगे। अभी सावधानियां बता रहे हैं, कान लगा करके सुनिएगा। अगर आपने कोई कर्ज लिया हुआ है तो उसे चुका पाने में आप सक्षम नहीं रहेंगे। कहीं ना कहीं से दिक्कत आएगी, खर्च बढ़ेगा और आप वहाँ पर पैसा जमा नहीं करा पाएंगे। इसलिए दोस्तों, ज़िंदगी में जब भी कर्ज लें, ज़िंदगी में जब भी लोन लें, उतना ही लें जितनी आपकी काबिलियत है उसे भरने की, वरना ये चीज़ें आर्थिक तौर पर आगे बहुत समस्याएं पैदा करती हैं। आपके निर्णय की सभी सराहना करेंगे, इसलिए ये आपकी जिम्मेदारी और ज़्यादा हो जाती है कि आप बहुत सोच समझ कर निर्णय लें। घर में मांगलिक कार्यक्रम अब संपन्न होने वाले हैं, साथ ही साथ व्यापार में भी विस्तार की संभावनाएं हैं। अगर आप किसी काम की जिम्मेदारी लेते हैं तो आपको उसे बहुत सही ढंग से निभाना होगा, लापरवाही नहीं करनी होगी। अगर आप नहीं निभा सकते तो जिम्मेदारी मत लीजिएगा, वरना चिंता चिंता में आपकी बहुत बुरी स्थिति हो जाएगी।
आपको इन पूरे दस दिनों में अपनी ऊर्जा और समय का सही संतुलन बनाना है। आपके सोचे हुए कार्य जरूर संपन्न होंगे। किसी पारिवारिक समस्या को सुलझाने के दौरान अपने स्वजनों की भावनाओं को नज़रअंदाज आप न करें। कई बार होता है हम बात किसी की मानते हैं और बुरा किसी और को लग जाता है, तो सभी का पक्ष सुनना है, कहीं ऐसा ना हो इस वजह से आपके रिश्तों में दरार पड़ जाए। अगर आप पार्टनरशिप में व्यापार करते हैं तो लेन देन बहुत सावधानी के साथ करें। पिछले कुछ समय से यदि सेहत को लेकर आप थोड़े परेशान चल रहे थे तो उसमें बहुत अच्छा सुधार अब देखने को मिलेगा। इसी के साथ दोस्तों, आपका मन तब दुखी हो जाएगा तब आपको पता चलेगा कि आपका प्रिय मित्र आपके साथ छल कर रहा है या आपको कहीं ना कहीं धोखा दे रहा है या उसकी नीयत साफ नहीं है। इसलिए हम सदैव आपसे कहते हैं, लोगों पर उतना ही भरोसा करिए जितना वो आप पर कर रहे हैं। आपको बहुत ज़्यादा बड़ा दिल दिखाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस दुनिया में आपके माता-पिता के अलावा कोई भी आपका अपना नहीं है। व्यापार में ठीक-ठाक लाभ होने पर पुराने नुकसान व पुराने कर्ज से आपको मुक्ति मिल जाएगी। ये बहुत बढ़िया खबर आपके लिए है। लेकिन लव राशिफल की दोस्तों बात करें तो प्रेम संबंधों में बहुत सावधानी के कदम उठाना पड़ेगा। शुरुआती दस दिन हैं। सात अप्रैल को मंगल कुंभ राशि में जाने वाले हैं और आठ अप्रैल को बुध मेष राशि में जाने वाले हैं। तो इन दस दिनों का जो अंत होगा वो बड़ा उतार चढ़ाव वाला होगा। आपको सावधान भी रहना होगा। विद्यार्थियों के लिए समय बेहतरीन है, व्यापारियों के लिए समय बेहतरीन है, लेकिन नौकरी पेशा लोगों को मेहनत थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ेगी। आपके जीवन में भी परिणाम बहुत अच्छे आने वाले हैं। बॉस आपकी तारीफ करने वाले हैं, उच्च अधिकारियों के साथ आपके व्यवहार बहुत सटीक बैठने वाले हैं। बेरोजगारों को रोजगार के अवसर मिलेंगे और अविवाहितों को विवाह के प्रस्ताव मिलेंगे। लेकिन अब हम आपको आगे वीडियो में दो तीन उपाय बताने जा रहे हैं। अगर ये उपाय आपने सच्ची श्रद्धा के साथ किए तो हम गारंटी के साथ लिख कर दे सकते हैं आपका हर रुके से रुका कार्य बनेगा। सबसे पहला उपाय उन लोगों के लिए है जिनकी शादी तय हो जाती है लेकिन अंत समय पर टूट जाती है। आपको दूध मिश्रित जल लेना है, यानी थोड़ा सा दूध और थोड़ा सा पानी उन्हें आपस में मिला करके शिवलिंग पर अर्पित करना है और साथ ही साथ मंत्र रहेगा ओम सोमेश्वराय नमः। इस मंत्र का वही बैठकर एक सौ आठ बार जाप भी आप कर लीजिए। आपके रिश्तों में आ रही रुकावटें और किसी भी तरह की विवाह में आ रही बाधाएं इस उपाय को करने के बाद पूरी तरह से दूर हो जाएगी। अगला उपाय हम आप लोगों को बता रहे हैं, बड़ा ही शानदार हनुमान जी का उपाय। आपको एक लाल रंग का रुमाल खरीद करके लाना है। जी हाँ दोस्तों, और उस रुमाल को मंगलवार के दिन हनुमान जी के चरणों में रख देना है।
वहाँ पर बैठकर इतने हनुमान चालीसा का पाठ कर लीजिए। जब आप घर जा रहे हैं तो उस रुमाल को अपने साथ आपको लेकर जाना है और अपनी तिजोरी में रख लेना है या पवित्र स्थान पर रख देना है। अब मान लीजिए कोई आपका ज़रूरी काम है, इंटरव्यू है या मीटिंग है या कोई भी डील है, इस लाल रुमाल को आपको साथ में लेकर के जाना है और फ़ायदा फिर आप देखेंगे कि आपका वो काम ज़रूर बनेगा। लेकिन शर्त दोस्तों इतनी रहेगी कि इस लाल रंग के रुमाल का इस्तेमाल आप अपने अन्य कार्यों में बिल्कुल भी ना करें। काम हो जाता है तो वो रुमाल पुनः उसी स्थान पर ला करके रख दीजिए। यह उपाय काफ़ी चमत्कारिक उपाय है, करके देखिए, लाभ आपको ज़रूर होगा। तो तुला राशि वालों, आज की वीडियो में हमने बात की अप्रैल माह के शुरुआती दस दिनों के बारे में। अगर आपको भी आज की हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक आप ज़रूर करें, कमेंट बॉक्स में जय माता दी ज़रूर लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।